अगर आप भी जीवन में सुक, शान्ती, धन, सम्रिध्य, सफलता, प्रगती, संतान, प्रमोशन, नौकरी, विवाह, प्रेम चाहते हैं, तो इन मंत्रों को अवश्य श्रवन करें। दोस्तो, आज हम बात करेंगे देवों के देव महादेव के ऐसे शाबर मंत्र की साधना के बारे में, जो आपको हर तरह की सुक, शान्ती, एश्वर्य, धन, प्राप्ती, पित्र, शान्ती, नवग्रह, शान्ती, सारे रोग, दोश, दुख, दरिद्र और किसी भी प्रकार के नेगेटिव एनरजी और शत्रु की परेशानी से छुटकारा दिलाती है महादेव का यह शाबर मंत्र की साधना के बाद यह सभी साधना की सिध्धी आपको इतनी तुरंथ मिलेगी कि आप देखकर दंग रह जाओगे क्योंकि महादेव द्रिलोक के अधिपती है यह सभी देवों के देव है भूतों के नाथ है सच्ची श्रद्धा भाव भक्ती भाव से अगर इस मंत्र के श्रवन किये जाए तो भगवान शिफ पलभर में प्रसन्न होने वाले देव है यह तुरंथ फल देने वाली साधना है महादेव के शाबर मंत्र की विधी इस प्रकार है इनका श्रवन आप कभी भी कर सकते हो आपकी पूजा जब समाप्त हो जाए तब वहां आसन पर बैठ कर इस मंत्र के केवल आपको 21 बार श्रवन करने है इस प्रकार सुबह शाम आपको इस मंतर के 21-21 बार श्रवन करने हैं अगर आपके पास समय ना हो तो केवल सोमवार के दिन भी व्रत रहकर आप इस मंतर के श्रवन कर सकते हो और जो बहने 16 सोमवार का व्रत रहती हैं, वह भी अगर इस मंत्र का श्रवण करे तो उनको विशेश लाब होगा उनकी हर एक इच्छा पूर्ती होगी, उनकी मनों कामना की पूर्ती होगी और भगवान शिव का आशीरवाद उनको प्राप्त होगा और इस मंत्र के श्रवण करने से कई जन्मों का पापों का नाश होता है वीडियो देखने से पहले अगर आप महादेव के सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखें इस मंत्र को आप मोबाईल पर लगा कर भी श्रवण कर सकते हैं मंत्र इस प्रकार से है हमारी घटो घट में सोहंग आप तीन भवन के नाथ सुमिरन करो सुनो स्वादों शिव आदादेश सद उपदेश करावे दर्शन्दो शिव शंभू नाथ और आहंग वचन सुहंग सदचाया सुनित परकटी भांकी गोटी भभूत की मुठ्थी शिव समरे माया तुटी आहंग नाम आदी अनादी महेश्वर की भक्ती करो सोहंग सत्र अनुकार अजर नाम पर प्रेम दरू आहंग सोहंग शिव नाम का साधन करो दर्शन्दो अविचल भक्ती करो शिव समरता प्राण छूटे तो अमरापुर में वास करो